बृहस्पति के ग्यारहवें भाव में गोचर के क्या प्रभाव हैं? क्या ये धन, सुख और समृद्धि लाता है? वैदिक ज्योतिष में बृहस्पति के ग्यारहवें भाव में गोचर को अत्यधिक शुभ माना जाता है। ग्यारहवां भाव लाभ, आकांक्षाओं और सामाजिक संबंधों से जुड़ा है, और जब विस्तार और ज्ञान का ग्रह बृहस्पति इस भाव से गुजरता है तो ये जीवन के इन क्षेत्रों को बढ़ाता है। इस गोचर के दौरान व्यक्ति अक्सर नए अवसरों, पदोन्नति या सफल उपक्रमों के माध्यम से धन और वित्तीय लाभ में वृद्धि का अनुभव कर सकता है। बृहस्पति की सकारात्मक ऊर्जा आपके नेटवर्क को बढ़ाती है, प्रभावशाली लोगों को आकर्षित करती है जो आपके लक्ष्यों को प्राप्त करने में आपकी मदद कर सकते हैं। ये पूर्ति का समय है जहां लंबे समय से रखे गए सपने और इच्छाएं साकार होने लग सकती हैं। बृहस्पति के आशावाद, सौभाग्य और आध्यात्मिक विकास लाने के कारण अक्सर खुशी और संतोष मिलता है। यह उदारता और सकारात्मक बातचीत को प्रोत्साहित करता है, जिससे आप सामाजिक और सामुदायिक गतिविधियों में अधिक शामिल होते हैं। हालांकि, धन, खुशी और समृद्धि की सीमा आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति की ताकत और अन्य ग्रहों के साथ इसके किसी भी पहलू पर निर्भर करती है। कुल मिलाकर इस पारगमन को प्रचुरता और व्यक्तिगत विस्तार के समय के रूप में देखा जाता है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की सदस्यता लें।